आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मित्रों, आज हम नीली कटेरी की बात करेंगे। Solanum_xanthocarpum भट भटकटैया भी कहते हैं। Solanum सुरुटेंस Solanaceae family का ये प्लांट है और asthma, bronchitis और कई प्रकार के लंग्स की प्रॉब्लम का समाधान है। मित्रों, इसका पूरा प्लांट हम औषधीय गुणों के लिए उपयोग में लाते हैं। सुखाकर चूर्ण बनाकर आप इसको रख सकते हैं। इसके सुंदर फूल आप देख पा रहे होंगे और जंगलों में मिलने वाला ये प्लांट है। रोड साइड या फिर वेस्ट लैंड पे भी आसानी से देखने को मिलता है। हमारा सबमिशन हमेशा की तरह आज भी यही होगा कि अच्छे औषधीय गुणों के लिए आप इसको कल्टीवेट कीजिए और कल्टीवेट करने के बाद अच्छे थेरापेटिक बेनिफिट्स आते हैं। मित्रों, आप किस प्रकार से अपने अच्छे स्वास्थ्य के लिए इसको उपयोग में ला सकते हैं, ये हम विधिवत जानेंगे आज। मित्रों, इसके फल भी आप लगे हुए देख पा रहे होंगे, इनका भी हम लोग उपयोग करते हैं। इसके बीज को हम निकाल लेते हैं और इस फल को सुखा लेते हैं। इसका धुआं अगर लिया जाता है तो कीड़े लगने के कारण दांत में जो दर्द होता है उसको धुआं लेने से आसानी से एकदम ठीक हो जाता है। एनाल्जेसिक पेन किलर एक्टिविटी इसके बीज के अंदर होती है। अगर बवासीर के कारण या piles के कारण दर्द हो रहा है तो वो धुआं लेना चाहिए। उस धुएं के लेने से अर्श का दर्द भी आसानी से ठीक हो जाता है। मित्रों, गला सूख जाता है, सांस लेने में दिक्कत आती है, गले में दर्द हो रहा होता है, सूजन हो गई है, इस प्रकार की जो समस्याएं हैं उनको ठीक करने के लिए आप इसका काढ़ा पीकर आसानी से ऐसी बीमारियों को दूर कर सकते हैं। वास्तव में तो ये mucolytic एक्टिविटी अपने शो करता है, जो कि कफ को पतला करके बाहर निकालने का कार्य करता है। aamvaat के कारण अगर पेन हो रहा है, जॉइंट पेन है या आर्थराइटिस के कारण पेन बना हुआ है, तो आप पत्र का फाइन पेस्ट बना लें, महीन पेस्ट बनाकर अप्लाई कर लें तो aamvaat के कारण होने वाला दर्द भी ठीक हो जाता है। मित्रों, अगर आपको बुखार हो रहा है और ठीक नहीं हो रहा है तो ऐसा हमारे प्रकृति के डिस्टर्ब होने के कारण होता है। आप इसकी जड़ लेकर बराबर मात्रा में giloy मिलाकर काढ़ा बनाकर और उसमें स्वाद अनुसार शहद या शक्कर मिलाकर आप सेवन कीजिए, बुखार को आसानी से ठीक करता है। और कई बार मित्रों लंग्स में इन्फेक्शन बन जाता है, TB अगर हो गई है, bronchitis की समस्या है और उसके कारण भी अगर fever बना हुआ है वो भी ठीक हो जाता है। Asthma की समस्या पूरी तरह से ठीक हो जाती है। गला बैठ जाता है या होर्सनेस की समस्या होती है या आपकी टंग भारी होने के कारण आप तुतला बोलते हैं तो जो तुतलाने की समस्या है वो भी ठीक हो जाती है। कंठ संबंधित जो रोग हैं उनको भी ठीक करने का कार्य करता है। मित्रों, इसका आप अगर डिकॉक्शन से गार्गल करते हैं, कुल्ला करते हैं, तो आपकी जो आवाज़ है वो सिंह की तरह से प्रबल और दृढ़ हो जाती है। हमारे जो respiratory system के अंदर जो अवरुद्ध होता है किसी भी प्रकार का, उसको ठीक करने का कार्य करता है और आपकी जो वॉइस है वो काफ़ी शार्प और तेज़ हो जाती है, उसकी लाउडनेस भी बढ़ जाती है। इन्फ्लामेशन, कहीं सूजन है, उसको भी ये ठीक करने का कार्य करता है। अच्छे स्वास्थ्य के लिए, डाइजेशन को बढ़ाने के लिए आप इसके क्वाथ का सेवन कीजिए, आपको अच्छी भूख लगेगी। अपचन की समस्या को ठीक करता है, अग्निमांद की समस्या को ये भी ठीक करता है। साथ ही साथ मित्रों, लीवर संबंधित प्रॉब्लम है, लीवर में स्वेलिंग है, स्प्लीन में प्रॉब्लम है, ऐसी समस्याएं हैं, उनको भी ठीक करने का कार्य करता है। digestive system को अच्छा करता है, respiratory system को अच्छा करता है और इनसे जुड़े हुए स्केलेटल और मस्कुलर सिस्टम से जुड़ी हुई समस्याओं को भी ये ठीक करने का कार्य करता है। महान औषधि है, इसके योग बड़े ही महान हैं। कई प्रकार की और भी अलग-अलग बीमारियों में इसका उपयोग हम करते हैं, लेकिन समय सीमा को ध्यान में रखते हुए कल फिर सुबह साढ़े छः बजे एक प्लांट के साथ मिलेंगे। आप ये जो जानकारी है ऑथेंटिक, इसको आप शेयर कीजिए, अन्य लोगों से इस जानकारी से लाभ हो सके, जानकारी से फ़ायदा हो सके। अपने पर्टिकुलर डिसऑर्डर्स के लिए आप हमसे अलग से भी कमेंट करके या फ़ोन करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। निसंकोच आप अपनी health संबंधित समस्याएं हमसे साझा कर सकते हैं। इन्हीं बातों के साथ, इन्हीं मंगल कामनाओं के साथ कल फिर मिलेंगे। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।